Hello everyone, welcome back to my channel once again. So मैं Pankaj Kumar इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ Codeforces round 831 rated for div one plus div two का फर्स्ट प्रॉब्लम, जिसका नाम है factorise n plus m. Okay okay so question बहुत ईजी है एंड uh, चलिए ठीक है, क्वेश्चन पे देखते हैं क्या है। यहाँ पे बोला जा रहा है आपके पास एक प्राइम नंबर है n। Okay, तो ये दिया हुआ कि n जो आपका नंबर है वो ऑलवेज प्राइम नंबर होगा। Find a prime number m such that n plus m जो होगा वो प्राइम नंबर नहीं होगा। ओके, एंड यहाँ पे प्राइम नंबर की आपकी डेफिनेशन है, ठीक है। तो सबसे पहले एक चीज़ यहाँ पे समझना चाहिए जो आपको डेफिनेशन में ऐसे लिखा भी है, प्राइम नंबर क्या होता है? तो प्राइम नंबर वो नंबर जो जिसका दो ही फैक्टर होगा, एक नंबर खुद होगा, लेट सपोज अगर हम n की बात करें तो n खुद होगा उसका एक फैक्टर एंड वन होगा करस्पॉन्डिंग। लाइक अगर हम देखते हैं तो टू है, थ्री है, ठीक है, फाइव है, सेवन है, लाइक that. तो टू का फैक्टर अगर हम देखें तो वन एंड टू ओनली, इसको और कोई दूसरा नंबर जो होगा वो परफेक्टली डिविजिबल नहीं होगा इसको, ठीक है। थ्री के केस में देखें तो थ्री में भी one and three only, five में वन एंड फाइव ओनली, उसी तरह सेवन में one and seven only, like that, ठीक है। तो ये प्राइम नंबर है। तो यहाँ पे वही चीज़ दिया हुआ है, n जो आपका नंबर है ये आपका प्राइम है, ठीक है। एंड आपको एक नंबर फाइंड करना है, कोई दूसरा नंबर m, सच that अब n प्लस m ये प्राइम दिया हुआ है और ये भी आपको प्राइम फाइंड करना है, राइट। अब n प्लस m जो होगा वो नॉन प्राइम होना चाहिए, मींस इसके लिए कोई एक ऐसा होना चाहिए, n प्लस m जो होगा ये तो होगा ही होगा दो फैक्टर, कोई एक फैक्टर एटलीस्ट, मैं क्या बोल रहा हूं, एटलीस्ट थ्री फैक्टर अगर हम देखें तो at least three factor, like अगर हम देखें तो यहाँ पे छः को देख लें तो यहाँ पे वन है, टू है, थ्री है एंड छः है, ठीक है। एंड लेट सपोज कि आपको दूसरा नंबर देख लो तो आपको कम से कम तो वहाँ पे हो सकता है वो परफेक्ट स्क्वायर का होगा, तो ये आ, उस केस में हो सकता है कि तीन ही फैक्टर हो, तो एटलीस्ट तीन फैक्टर होने चाहिए, मतलब एक और n प्लस एम खुद के अलावा कोई एक और फैक्टर तो एटलीस्ट होना चाहिए, वो हमें फाइंड करना है। ओके, ये क्वेश्चन बहुत ईजी है एंड इस तरह की इजी क्वेश्चन के काफ़ी अलग अलग तरीके के अप्रोच हो सकते हैं, ठीक है। इसके आंसर भी डिफरेंट डिफरेंट होंगे, क्योंकि देखो n प्राइम नंबर है, इसमें बहुत अलग अलग तरह के नंबर को आप ज्वाइन सम करोगे तो आपका एक नॉन प्राइम नंबर आपको मिलने वाला है, राइट। मेरा जो अप्रोच है वो बहुत सिंपल है, देखो सारे अप्रोच आई थिंक सिंपल ही होंगे, बट मेरा अप्रोच थोड़ा सा मतलब अलग ही है, मैं बताऊं कैसा है। आपको कुछ नहीं करना है, बस सिंपली एक एक लाइन का ही कोड, मतलब मैं बोलूँ तो वो भी एक लाइन नहीं है, हर हर क्वेश्चन में सी इन सी आउट तो होता ही है, बस उतना ही है। आपको दिया कि एन प्राइम है, राइट, ये आपका सॉल्यूशन चल रहा, ठीक है। एन आपका सॉल्यूशन, एन प्राइम है और एम जो आपको फाइंड करना है ये भी आपको प्राइम ही फाइंड करना है। अब सच डेट की n plus m non prime हो जाए। अभी क्या मैंने किया, मैंने क्या बोला कि देखो भाई ये एन है और ये एम फाइंड करना, उसको भी मैंने एन कर दिया। Let suppose n equal to five, तो मैंने जो बोला कि एम जो है वो भी वैल्यू फाइव कर दो, तो क्या होगा, फाइव फाइव टेन हो गया, n plus m equal to ten हो गया। टेन हो गया तो क्या हो गया, अब ये इवन हो या ऑड हो, किसी भी तरीके का नंबर हो, ये जो फाइनल नंबर बनेगा वो आपका एक इवन नंबर ही बनेगा। इसका भी मैं प्रूफ आपको बताऊंगा कि कैसे इवन नंबर ही हमेशा बनेगा। तो ये इवन नंबर बना तो इसका टू एज ए फैक्टर तो आना ही है। जैसे ही टू एज ए फैक्टर आया, हो गया खेल खत्म, ठीक है। टू एज ए फैक्टर आया तो खत्म हो गया। अब इसके पास टेन में देखो तो कोई हो या ना हो, वन है, टू है, एंड जो भी हो या ना हो यहाँ पे तो टेन है। ये तो एटलीस्ट एक फैक्टर आ गया, और अपना यही तो नॉन प्राइम करने का क्राइटेरिया था, मतलब कोई एक फैक्टर होना चाहिए तो कोई प्राइम नहीं होगा, और ये हो गया, ठीक है। अब इसका प्रूफ समझते हैं। आई थिंक आपको समझ में आ गया कि देखो सेम ही नंबर को आप प्रिंट कर दो, वही आपका आंसर है, सेम ही मतलब क्वेश्चन ही आंसर है, ओके। अब इसका प्रूफ समझते हैं कैसे है, ओके। तो मैं जरा कलर चेंज करते हैं। प्रूफ इसका क्या होगा, देखो प्रूफ ये कह रहा है n है और n प्लस एम में मैंने क्या कर दिया, n प्लस एम की जगह n प्लस एन, और n plus n, n plus n क्या हो गया, two n. Two n means two into n, तो इसके तो फॉर्म में ही फैक्टर बता रहा है कि टू एज ए फैक्टर है, ठीक है। अब एन क्या है उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि एन कुछ भी नंबर हो, ऑड होगा तो भी इवन, इवन होगा तो भी even, two as a factor तो यहाँ पे आ गया ना, तो बस यही चीज हमें मिलने जा रहा है वहां पे, ठीक है। बस यही चीज मैंने किया, तो क्या हुआ, m की वैल्यू यहाँ पे क्या हुई, m की जो वैल्यू है वो n है, ठीक है। तो आपको क्या प्रिंट करना है क्वेश्चन में, n, सॉरी m प्रिंट करना है, और इसने बोला भी है कि मल्टीपल सॉल्यूशन है तो आपको कोई भी प्रिंट कर देना, ठीक है। तो बस आपको सिंपली इसी नंबर को प्रिंट कर दोगे तो हो जाएगा। इसके और भी अप्रोच हैं, ठीक है। तो आप दू, दूसरे अप्रोच पे अगर हो तो वो भी सही है, मतलब ऐसा नहीं मैं बोल रहा हूँ कि यही एक सिंगल अप्रोच है जो सही है, ये ऐसा नहीं है, इस क्वेश्चन में और भी अप्रोच है, ओके। तो मैंने कुछ नहीं किया, इसमें करना भी कुछ नहीं था, इनपुट लिया और एज इट इज वही इनपुट को आउटपुट कर दिया, बस हो गया, खेल खत्म, ओके।
ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। एंड अगर कोई डाउट आपका है, ठीक है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ। एंड क्वेश्चन का लिंक, telegram channel का लिंक एंड कोड का लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सो आप जाकर देख लेना। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो में, टिल now bye bye.